IISCO इस्पात संयंत्र पर्यावरण संरक्षण के दायित्व को पूरा करने के साथ हरित ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए गंभीरता से कदम उठा रहा है। इसके तहत IISCO इस्पात संयंत्र प्रबंधन ने हरित ऊर्जा का अधिक से अधिक उपयोग करने का निश्चय किया है। संयंत्र में एक दशमलव सतहत्तर megawatt roof top solar PV system की आपूर्ति के लिए चल रही परियोजना पूरी होने के करीब है। इसी कदम में Sinter Plant में 55 किलोवाट पीवी सिस्टम चालू करके परियोजना ने एक और मील का पत्थर हासिल कर लिया है। इस प्रोजेक्ट से सालाना छह दशमलव चार लाख रुपए की राशि के लिए सोलर पावर उत्पन्न करने और ISP के कार्बन फुटप्रिंट को प्रतिवर्ष बयासी टन तक कम करने की योजना है। इकतीस अप्रैल को Sinter Plant में इस परियोजना का उद्घाटन CGM Sinter Plant Shri A K Ghosh ने ED work Shri M R Gupta की उपस्थिति में शिलापट का अनावरण कर तथा फीता काट कर किया। इस दिन CGM electrical and additional charge of CGM I and A, CGM ERP and C and IT Shri Deepak Jain भी उपस्थित थे। तत्पश्चात इस विभाग के अधिकारियों तथा कर्मचारियों द्वारा बारी-बारी से नारियल तोड़कर इसका शुभारंभ किया गया। तदुपरांत Sinter Plant के फायर वाटर पंप हाउस में स्थापित किए गए इस पीवी सिस्टम का CGM Sinter Plant Shri A K Ghosh ने स्विच को ऑन कर इसे शुरू किया। इस दौरान ED work Shri M R Gupta एवं CGM Sinter Plant Shri A K Ghosh ने Sinter Plant के फायर वाटर पंप हाउस में स्थापित किए गए इस पीवी सिस्टम के कार्य प्रणाली की भी जानकारी ली। इस अवसर पर ED work Shri M R Gupta ने अपने संबोधन में Sinter Plant के फायर वाटर पंप हाउस में सोलर रूफ टॉप सिस्टम्स को सफल तरीके से स्थापित किए जाने पर CGM Sinter Plant Shri A K Ghosh को बधाई देने के साथ ग्लोबल वार्मिंग के दुष्प्रभाव तथा हरित ऊर्जा का सदुपयोग करने पर जोर दिया। गौरतलब है कि इस एक दशमलव सतहत्तर megawatt roof top solar PV system परियोजना में 22 स्थानों पर सोलर रूफ टॉप सिस्टम की स्थापना शामिल है, जिनमें से प्रमुख स्थापना पहले ही पूरी हो चुकी है और सभी 22 इकाइयों ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है। इस परियोजना के माध्यम से पच्चीस दशमलव इकहत्तर लाख रुपए की लागत से लगभग छत्तीस दशमलव सैंतालीस मेगावाट हरित ऊर्जा प्राप्त की गई है, जिसमें 350 टन कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हुई है। CGM Sinter Plant Shri A K Ghosh ने Sinter Plant के अधिकारियों तथा कर्मचारियों को प्रोत्साहित करते हुए कहा,
कुछ इनॉग्रेशन नहीं है, ये हम लोग का फ्यूचर है कि आज हम लोग को जो क्राइसिस में चल रहा है कि एनर्जी क्राइसिस, तो हम लोग कैसे रिन्यूएबल एनर्जी को बार बार यूज़ करेंगे उसके लिए हम लोग सोचते हैं। तो आज ये हम लोग को जो इनिशिएटिव ले गया इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से, प्रोजेक्ट्स डिपार्टमेंट से regarding the solar panel installation in blast furnace, जो 50 किलोवाट का लोड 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 लेंगे, सॉरी 50 किलोवाट से उसका पावर जनरेशन होगा, जो हम लोग को स्ट्रीट लाइटिंग के लिए इनफ है।
तो अभी आप देख सकते हैं, अभी आप देख रहे हैं कि मतलब हम लोग कैसे ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है। आज इतना गर्मी है, उसके बाद में आजकल ऐसे हो रहा है कि रात में भी ठंड नहीं हो रहा है। तो मतलब ये गर्मी का बीच से हम लोग को बचने के लिए दो ही उपाय हैं। एक है हम लोग को पेड़ नहीं काटना, पेड़ लगाना है, और दूसरा जितना रिन्यूएबल एनर्जी है उसको यूज़ करना है।
इस अवसर पर CGM electrical and additional charge of CGM I and A, CGM ERP and C and IT Shri Deepak Jain ने IISCO इस्पात संयंत्र ग्रिड में एक और हरित ऊर्जा क्षमता जोड़ने के लिए सेंट्रल इलेक्ट्रिकल और प्रोजेक्ट्स की पूरी निष्पादन टीम को बधाई दी और कहा।
SAIL ISP Burnpur ने हमारे जो सोलर प्लांट लगाने का रिन्यूएबल एनर्जी के उपयोग के अधिक से अधिक उपयोग के लिए जो निश्चय किया था, उसके तहत अभी एक 1.77 मेगावाट का रूफटॉप सोलर प्लांट लगाने का जो एक प्रोजेक्ट हाथ में लिया था, उसको पहला फेज था ये। पहले चरण में हमने 1.77 मेगावाट लिया था और एक और चरण जो जल्दी ही आने वाला है जिसमें और दो मेगावाट के सोलर पैनल लगाए जाएँगे। तो पहले फेज का जो 1.6 मेगावाट आज कंप्लीट हो गया, 50 किलोवाट का एक सोलर प्लांट आज Sinter Plant के फायर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के छत पे लगाया गया, जिसको कि सीजीएम सेंटर के करकमलों द्वारा आज उद्घाटन किया गया। और इसके अलावा हमने एक जो फोर मेगावाट का फ्लोटिंग पावर पैनल ऑलरेडी लगा दिया है, फ्लोटिंग फ्लोटिंग पावर प्लांट, और वो ऑलरेडी चालू हो चुका है, जो कि सेल में प्रथम है। इसमें इसके अलावा हमने कई सोलर ट्रीज का भी स्थापना की हुई है और ये सब मिलाकर के ISP का जो कमिटमेंट है पर्यावरण की के संरक्षण के लिए और रिन्यूएबल एनर्जी के अधिक से अधिक उपयोग के लिए, उसकी दिशा में हमारा एक और कदम था और हम आगे भी इसी तरीके के प्रयास जारी रखेंगे।